हेलो स्टूडेंट्स, आ जाइए और ज्वाइन कर लीजिए definitesuccess pathshala के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म को। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि नए बैच की हो गई है स्टार्टिंग, यस हमने आगाज कर दिया है। और जो पहली वीडियो आप लोग वॉच कर रहे हैं वो है complete syllabus overview. Class 9 students, आप लोग जो वीडियो वॉच कर रहे हैं यहां पर आपको ये क्लियर करने वाला हूं कि आपको कंप्लीट साल भर क्या-क्या पढ़ना है। तो पूरे एक साल का अपडेट सीबीएसई की मेन वेबसाइट पे आ चुका है। और जैसा कि हम लोगों ने अभी दो दिन पहले लाइव सेशन में आपको क्लियर किया था, आपके टीचर से मीटअप जब करवाया था तो आपको बहुत क्लियर किया था कि नाइन्थ क्लास स्टूडेंट्स हम लोग यहाँ पे वीडियोस को कर रहे हैं चालू, आप लोगों के लिए सेशन हो चुका है स्टार्ट। तो भाई अपने दोस्तों तक जल्दी से जल्दी इस पूरे चैनल की लिंक को पहुंचाओ और अपने दोस्तों को बोलो कि चैनल को कर लें सब्सक्राइब, क्योंकि यहां पे डेली आपको वीडियोस मिलने जा रही हैं। एक पूरा टाइम टेबल आप लोगों के साथ हम लोगों ने शेयर किया हुआ है, जैसा कि मैंने बोला था आपको लाइव सेशन में भी और अभी भी बोल रहा हूं कि कंप्लीट कम्युनिटी पोस्ट पे आप लोगों के लिए डेली का टाइम टेबल आएगा। यस, आपको सिर्फ हमें फॉलो करना है कौन सी वीडियो कितने बजे रिलीज हो रही है। आप पूरे ऑफलाइन जैसी पढ़ाई ऑनलाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि फाइनली अभिषेक सर, आपके एके सर जो कि मेरा नाम है, तो मैं आपके सामने आ गया हूं। साल भर क्या पढ़ने वाले हैं, पूरी बुक में सीबीएसई ने हमारा क्या टॉपिक्स हमें इंपॉर्टेंट बोले हैं, कौन से चैप्टर के कितने मार्क्स हैं, ठीक है। तो चलिए मैथमेटिक्स के इस पार्ट को हम करते हैं चालू, जहां पर हम बात कर रहे हैं कंप्लीट syllabus Overview की। तो यहां पे cbse.nic.in वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो 2024-25 इस बैच के लिए जो पूरा सिलेबस डिसाइड हुआ है वो कुछ इस प्रकार से है आप लोगों के सामने। अब कई बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हैं जब वो ये देखते हैं सर हमें सिर्फ 6 चैप्टर पढ़ने हैं, तो नहीं, आपको 6 चैप्टर नहीं पढ़ने, आपको पढ़ने तो ज्यादा है, लेकिन उस पर्टिकुलर टॉपिक जैसे कि नंबर सिस्टम में एक ही चैप्टर है, लेकिन जब मैं अलजेब्रा पे के पार्ट पे जाता हूं तो आपको दो chapters देखने को मिलेंगे, एक पॉलिनोमियल और एक linear equation in two variables. तो आपको इस तरीके से कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, आपको ज्योमेट्री के पार्ट में, आपको मेंसुरेशन में, आपको स्टैटिस्टिक्स में दो चैप्टर मिलेंगे। तो आपके जो नंबर ऑफ टोटल chapters हैं वो ज्यादा है। एनसीईआरटी बुक जब आप पिक करेंगे तो वो ज्यादा है। ये मैं ऐसा कहूंगा कि यूनिट के नाम दिए हुए हैं, दैट मींस नंबर सिस्टम इस टॉपिक से 10 मार्क का पेपर डिसाइड होगा। एल्जेब्रा से 20 मार्क का पेपर आएगा। अब एल्जेब्रा जब आप देखेंगे अपनी बुक में तो दो chapters हैं, मतलब दो chapters मिलके, एक चैप्टर पॉलिनोमियल और दूसरा लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल मिलके 20 मार्क का टोटल आपको पेपर बनेगा। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपकी 4 मार्क्स के हैं। ज्योमेट्री का पार्ट, अब ज्योमेट्री में कंस्ट्रक्शन का पार्ट आ जाता है, आपकी कई सारी चीजें हैं उसके अंदर, ठीक है। ज्योमेट्री के पार्ट में आपको 27 मार्क का पेपर देखने को मिलेगा, 27 मार्क्स। सबसे ज्यादा जो मार्क्स हैं वो आपको यहाँ पे ज्योमेट्री के पार्ट में देखने को मिल रहे हैं, ट्वेंटी, 27 मार्क का सिर्फ आपका ज्योमेट्री का पार्ट है। और नंबर सिस्टम है आपका 10 मार्क का पार्ट। अगेन एल्जेब्रा का जो पार्ट है वो अकेला 20 मार्क का पार्ट है। तो ये एक बच्चे के लिए डिसाइड हो जाता है साल की शुरुआत में। अगर आप प्रॉपर प्लानिंग करके चलेंगे तो आपको बहुत क्लियर हो जाएगा कि कौन से chapters को आपको बहुत ज्यादा टाइट रखना है, ठीक है, बहुत ज्यादा टाइट रखना है। आपका ऐसे 6 मार्क्स का सिर्फ स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है, बट मेंसुरेशन आपका 13 मार्क्स का पार्ट है और बहुत easy surface area and volume के चैप्टर यहां पे कवर होगा, ठीक है। तो आपको अब मैं लेके जा रहा हूं इसके डेप्थ एक्सप्लेनेशन के अंदर कि नंबर सिस्टम में क्या-क्या टॉपिक्स। पहला चैप्टर जो है आपका नंबर सिस्टम, ठीक है, वो पहला चैप्टर ही है, उसके अंदर जो सब टॉपिक्स आपके लिए डिसाइड किए गए हैं वो सब टॉपिक्स पे हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे टोटल 18 पीरियड्स में वो आपको ये सिखाने वाले हैं कि एक रिव्यू देंगे सबसे पहले तो कि आपने 8th क्लास में क्या-क्या किया, नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, इंटीजर्स क्या होते हैं, ठीक है, रैशनल नंबर्स किनको बोलते हैं। रैशनल नंबर्स के बाद आपको जो पार्ट यहाँ पे सिखाने वाले हैं कि ऑपरेशंस कैसे लगते हैं रैशनल नंबर्स के ऊपर, रिकरिंग और टर्मिनेटिंग डेसिमल्स कब बोला जाता है, ठीक है, नॉन रिकरिंग और नॉन टर्मिनेटिंग जो नंबर्स होते हैं इनके लिए वर्ड सिखाया जाएगा इररेशनल नंबर्स। तो आपको यहाँ पे इररेशनल नंबर्स और रियल नंबर्स ये दो शब्द सिखाने वाले हैं कि इररेशनल नंबर्स क्या होते हैं, रियल नंबर्स क्या होते हैं। दो नई चीजें यहाँ सीखने को मिलेंगी। एक मेथड आपको पढ़ना है और वो मेथड है रैशनलाइजेशन। तो आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। पहले तो आपको यहां पे सिंपल एक इंट्रोडक्शन का पार्ट मिलेगा, दूसरा पार्ट आपको यहां मिलेगा कि कब रैशनल नंबर्स को हम रिकरिंग बोलेंगे, नॉन रिकरिंग, नॉन टर्मिनेटिंग बोलेंगे। जब ये दोनों वर्ड मिल जाते हैं तो इररेशनल नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है, इररेशनल नंबर्स वर्ड क्या होगा।
देन रैशनलाइजेशन प्रोसेस आपको सीखना है। तो रैशनलाइजेशन एक पूरा मेथड है जो पहले चैप्टर में सिखाया जाएगा। क्लियर है? और एट्थ क्लास में आपने एक चैप्टर पढ़ा था एक्सपोनेंट्स एंड पावर्स, जो कि अगेन आपको यहां पर लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स, और एक चैप्टर आपने पढ़ा था square root and cube root वाला चैप्टर एट्थ क्लास में, वो भी चैप्टर आपको यहां पे देखने को मिलेगा, laws of powers and surds and indices. Basically ये जब मैं आपको चैप्टर पढ़ाऊंगा ना, तो मैं आपको जो वीडियो देने वाला हूं वो चार टुकड़ों में देने वाला हूं, ठीक है। बहुत जल्दी मेरा पहला पार्ट आपके लिए इंट्रोडक्शन का रिलीज होने वाला है, ठीक है, जिसपे एक्सरसाइज 1.1 और 1.2 डिपेंड करेगी। डन। देन उसके बाद हम आगे एक्सरसाइज 1.5 तक जब मूव करेंगे तो ये सारी तीन वीडियोस और रिलीज होंगे। तो टोटल चार वीडियोस या तीन वीडियोस कुछ मैं इस चैप्टर नंबर सिस्टम में आप लोगों के लिए रिलीज करूंगा। टोटल स्कूल में 18 पीरियड्स में ये चीज को खत्म करना है टीचर को, ये यहां पे बताया गया है। दूसरा चैप्टर आता है आपका एल्जेब्रा यूनिट्स के अंदर, एल्जेब्रा पार्ट के अंदर polynomial and linear equation. Polynomials में आपको क्या-क्या पढ़ना है वो आपको क्लियर यहां पे किया। आपको डेफिनेशन पढ़नी है कि पॉलिनोमियल्स किसको बोलते हैं, कैसे पहचाने क्या चीज पॉलिनोमियल है, क्या चीज पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है। कोएफिशिएंट्स किसको कहते हैं, टर्म्स किसको कहते हैं, जीरो पॉलिनोमियल क्या है, कांस्टेंट पॉलिनोमियल क्या है, ठीक है। डिग्री वर्ड आप ऑलरेडी एट्थ क्लास में अगर नहीं सुन के आए तो नाइन्थ क्लास में बहुत डेप्थ में जाके एक्सप्लेन किया जाएगा कि डिग्री वर्ड कब यूज करना है, क्योंकि टेंथ क्लास में इसका यूज होने वाला है, ठीक है। Then quadratic polynomial, linear polynomial और क्यूबिक पॉलिनोमियल वर्ड्स आपको सिखाए जाएंगे। मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, बाइक्वाड्रेटिक ये वर्ड्स कब यूज करते हैं। जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल्स का क्या मतलब है, रूट्स का क्या मतलब है, वैल्यू निकालने का क्या मतलब है, ठीक है। तो मेन शब्द जो आप टेंथ क्लास के लिए सीखेंगे नाइन्थ क्लास में वो है zeros of a polynomial. Done. Remainder theorem आपको यहां पे पढ़नी है। अगेन फैक्टर थ्योरम हटा दी गई है, लेकिन जब आप हमारे साथ ज्वाइन करेंगे तो आपको फैक्टर थ्योरम भी पढ़ाऊंगा। तो फैक्टर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम, इस चैप्टर में दोनों चीजें बताऊंगा। देखिए यहाँ पे इन्होंने बोला भी statement and proof of the factor theorem, मतलब फैक्टर थ्योरम है, हटी नहीं है, फैक्टर थ्योरम भी है और रिमाइंडर थ्योरम भी है, तो दोनों चीजें मैं आपको सिखाऊंगा। देन आइडेंटिटीज, आइडेंटिटीज से फैक्टराइजेशन करना, ठीक है, तो फैक्टराइजेशन हम सिखाएंगे यूजिंग आइडेंटिटीज। क्लियर है ये चीज? तो इस चैप्टर में जो कि चैप्टर पॉलिनोमियल्स है, यहां पर पिछले साल जो कि जो बैच था आपका 2023 वाला, उन लोगों के लिए रिमाइंडर थ्योरम हटा दी गई थी। तो इस साल आप लोगों को रिमाइंडर थ्योरम दोबारा डाल दी गई है। तो रिमाइंडर थ्योरम पढ़ेंगे, फैक्टर थ्योरम पढ़ेंगे, डन। फैक्टराइजेशन सीखेंगे आइडेंटिटी मेथड लगा के और फैक्टर थ्योरम लगा के। तो यहां पे दो चैप्टर मैंने अभी तक आपको बता दिए हैं, नंबर सिस्टम, पॉलिनोमियल्स। एल्जेब्रा का जो तीसरा चैप्टर है वो है linear equation in two variables. Linear equation in two variables, अभी तक आप linear equation in one variable eighth class में पढ़ रहे थे, नाइन्थ क्लास में चैप्टर आएगा linear equation in two variable. Tenth class में यही चैप्टर है again but pair of linear equation in two variables है, ठीक है। वहां पे एक वर्ड पेयर जुड़ जाता है। तो यहां पे हम इस चैप्टर में क्या करने वाले हैं, इस चैप्टर में बेसिकली हम लीनियर इक्वेशंस को रिकॉल करेंगे। Linear equations in one variable किसको बोलेंगे, linear equation in two variables का क्या मतलब है, जनरल फॉर्म क्या लिखी जाती है, हम जनरल फॉर्म पे बात करेंगे, ठीक है। किस तरीके से इन्फिनाइट सॉल्यूशंस बनते हैं इस पे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। कैसे उनको प्लॉट करना है, दैट मींस ग्राफिकल पार्ट इन्होंने डाल दिया। ये पार्ट 2023 तक हटा दिया गया था, 2023 में ये पार्ट नहीं था, बट 2024 में प्लॉटिंग करना और कैसे उसको हम बनाएंगे, तो ये चीज ऐड कर दी है, डन। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जब हम आएंगे तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमें कार्टेशियन सिस्टम को पढ़ना है, कोऑर्डिनेट्स ऑफ अ पॉइंट पढ़ने हैं, उनके नेम्स और क्या-क्या टर्म्स एसोसिएटेड इस चैप्टर में। तो बहुत छोटा चैप्टर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, जिसको सेवन पीरियड्स में कह रहे हैं कि आपको खत्म करना है, और यहाँ पे कोऑर्डिनेट जो है वो चार मार्क्स का ही आ रहा है, तो बहुत छोटा पार्ट रखा है और चार मार्क्स ही मान मात्र ये अपने में रखता है, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, लेंदी नहीं है, छोटा चैप्टर है। तो टोटल चार चैप्टर हम डिस्कस कर चुके हैं। नंबर सिस्टम हो गया, पॉलिनोमियल्स हो गया, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल हो गया, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो गया। पांचवें चैप्टर पे जब हम जाएंगे तो वो ज्योमेट्री का पार्ट चालू होता है। ज्योमेट्री के पार्ट में फिर यहाँ पे Euclid geometry, lines and angles, circles, triangles, वो सब हमें पढ़ना है, ठीक है। 24 मार्क का है, 27 मार्क का है। ये जो चैप्टर है ये है आपका ज्योमेट्री का पार्ट 27 मार्क का। सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो है ज्योमेट्री का पार्ट, और ज्योमेट्री के पार्ट में हमें पढ़नी है यूक्लिड्स ज्योमेट्री। बहुत इजी चैप्टर है। पोस्टुलेट्स किनको कहते हैं, एक्सियम्स किनको कहते हैं, ठीक है, क्या धारणाएं हमने रखी हैं, कैसे चीजों को प्रूव करना है, ठीक है। बहुत सिंपल, सेवन पीरियड्स में खत्म करेंगे, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा दो या तीन मार्क्स का इसको पकड़ लीजिए सत्ताईस में से। देन हम जाएंगे मेन जो चैप्टर है वो है lines and angles. Lines and angles के बाद नेक्स्ट चैप्टर है ट्रायंगल्स, और ट्रायंगल्स के बाद क्वाड्रिलेटरल्स, क्वाड्रिलेटरल्स के बाद सर्कल्स।
इसलिए 27 मार्क का है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो नाइन्थ क्लास में है वो है ज्योमेट्री, ठीक है। ज्योमेट्री के पार्ट में आपको ये पता होना चाहिए कि लाइंस किनको कहते हैं, एंगल्स किसको कहते हैं। अब क्योंकि आप यूक्लिड ज्योमेट्री पढ़ रहे हैं तो यूक्लिड ज्योमेट्री में आप एक्सियम्स पढ़ेंगे, आप थ्योरम वर्ड के बारे में समझेंगे, आप पोस्टुलेट को समझेंगे, उन सब का कॉम्बिनेशन इन chapters में आएगा। मतलब नंबर ऑफ थ्योरम्स देखने वाली हैं, नंबर ऑफ एक्सियम्स मिलने वाली हैं। डन। अगेन जब हम चैप्टर ट्रायंगल्स में आएंगे तो यहां पे चैप्टर ट्रायंगल्स में हम लोग सिमिलैरिटी पढ़ने वाले हैं। दो ट्रायंगल्स को सिमिलर कब कहते हैं, तो वर्ड सिमिलर और इक्वल मतलब कॉन्ग्रुएंसी सीखने वाले हैं। तो आप यहां पे एस ए एस कॉन्ग्रुएंसी सीखेंगे, ए एस ए कॉन्ग्रुएंसी सीखेंगे, ट्रिपल एस कॉन्ग्रुएंसी सीखेंगे और आर एच एस कॉन्ग्रुएंसी सीखेंगे। डन। आपको ये सारी चीजें यहां पे सीखनी है। इनका प्रूफ सीखेंगे, थ्योरम्स हैं, अगेन एक्सियम्स हैं। तो ट्रायंगल्स चैप्टर अपने आप में एक बड़ा चैप्टर है, ठीक है। लाइंस एंड एंगल्स एक अच्छा चैप्टर अगेन ये है आपके सामने। और जो फोर्थ पार्ट है वो है क्वाड्रिलेटरल्स। ज्योमेट्री के पार्ट में quadrilateral, circles, lines and angles और ट्रायंगल्स, ये चार पांच चीजें जो हैं, चार चीजें मैं कहूंगा ज्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू यूक्लिड्स, ठीक है। तो यूक्लिड्स तीन मार्क्स अगर मैं पकड़ लूं तो बाकी जो 25 मार्क्स 24 मार्क्स हैं वो इन चैप्टर से क्वेश्चंस बनते हुए दिखेंगे। क्वाड्रिलेटरल्स की पूरी फैमिली आप एट्थ क्लास तक पढ़ चुके हैं। नाइन्थ क्लास में क्वाड्रिलेटरल्स के अंदर हम लोग सीखेंगे कि किस प्रकार से हम लोग कॉन्ग्रुएंसी का यूज कर सकते हैं, पहली चीज, ठीक है। कुछ प्रॉपर्टीज जो क्वाड्रिलेटरल रिलेटेड आपने पढ़ी हैं, स्क्वायर्स, रेक्टेंगल्स, पैरेललोग्राम, ट्रपीजियम, इनके लिए जो आज तक तुमने प्रॉपर्टीज सिर्फ सुनी थी उनको प्रूफ करना सीखेंगे, ठीक है। तो क्वाड्रिलेटरल्स में हम लोग प्रूफ करना सीखने वाले हैं प्रॉपर्टीज को, जहां पे हम लोग वर्ड थ्योरम्स देखेंगे। सर्कल चैप्टर में जाता हूं तो सर्कल अपने आप में एक बड़ा चैप्टर है। सिर्फ सर्कल वो नहीं है जो आप गोला अभी तक सुनते हुए आ रहे थे। डायामीटर, रेडियस से हट के हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे कॉर्ड किसको कहते हैं, सेक्टर किसको कहते हैं, सेगमेंट किसको कहते हैं, इन सबसे मिलके क्या-क्या थ्योरम्स बनती हैं, ठीक है। तो हम लोग बेस में जाके पूरा चैप्टर सर्कल समझेंगे। अगेन टेंथ क्लास में ये चैप्टर फिर आएगा जहां पे वर्ड आपको टेंजेंट सिखाया जाएगा। तो सर्कल्स के अंदर अभी जो हमें सीखना है, डायमीटर रेडियस तक तो सबको पता है, सरकमफ्रेंस सबको पता है, लेकिन सर्कल्स की एक्चुअल डेफिनेशन क्या है? सर्कल्स की दो डेफिनेशन होती है, ज्योमेट्रिकल लैंग्वेज में क्या बोला जाएगा, जनरल लैंग्वेज में क्या डेफिनेशन होती है। देन जब मैं सर्कल के अंदर आऊंगा तो वहां पे हम सेक्टर किसको कहते हैं, सेगमेंट किसको कहते हैं, कॉर्ड किसको कहते हैं, ठीक है, डायामीटर कॉर्ड कब बनती है, कॉर्ड डायामीटर कब बनती है, ठीक है, हम ये सब सीखने वाले हैं। माइनर सेगमेंट क्या है, मेजर सेगमेंट क्या है, बहुत सारे टर्म्स आप लोग और प्रूफ्स यहाँ पे देखने वाले हैं। तो अगेन एक वास्ट चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है। इसके बाद सब इजी पार्ट चालू हो जाता है। डन। तो हम लोगों ने देखा पहला चैप्टर नंबर सिस्टम, देन हम आए पॉलिनोमियल्स पे, देन हम आए linear equation in two variables पे, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पे, फिर हम लोग ज्योमेट्री के कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के बाद हम लोग आए यहाँ पे ज्योमेट्री के पार्ट में, ठीक है। तो ज्योमेट्री के पार्ट में आपने पांच चैप्टर देखे, यूक्लिड ज्योमेट्री देख ली, लाइंस एंड एंगल्स देख लिया, सर्कल्स देख लिया, क्वाड्रिलेटरल्स देख लिया, ट्रायंगल्स देख लिया। अब चैप्टर चालू होता है मेंसुरेशन। मेंसुरेशन के अंदर एरियाज ऑफ ट्रायंगल, जहां पे आप हीरोन्स फॉर्मूला सबसे इजी चैप्टर आप पढ़ने वाले हैं, ये आपको जबकि मैं सबसे पहले पढ़ा दूंगा, ठीक है। हीरोन्स फॉर्मूला और सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम के अंदर हमें सिर्फ स्फेयर्स, हेमिस्फेयर्स और कोन्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है। आप ऑलरेडी यहां पे मैं कहूंगा क्यूब, क्यूबॉइड के बारे में एट्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, सिलेंडर के बारे में पढ़ चुके हैं। जब आप नाइन्थ क्लास में आए हैं तो आपको स्फेयर्स पढ़ने, हेमिस्फेयर्स पढ़ने और कोन पढ़ना है। क्लियर है? वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, उनको बताइएगा कि क्या-क्या syllabus का पार्ट है और कितना पढ़ना है। स्टैटिस्टिक्स के पार्ट में जाऊंगा तो स्टैटिस्टिक्स में आप बार ग्राफ पढ़ेंगे, आप हिस्टोग्राम्स पढ़ेंगे, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन पढ़ेंगे। तो स्टैटिस्टिक्स में आप ग्राफ्स रिलेटेड चीज पढ़ेंगे। इसके बाद एक चैप्टर और है जिसमें आप डेप्थ में जाके मैं आपको यहाँ पे पढ़ाने वाला हूं कि आपका जो आ, नहीं टेलीमार्क्स वाला जो चार्ट बनता था, तो टेलीमार्क्स के अंदर मैं आपको वो भी बताने वाला हूं। वो पार्ट यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, लेकिन हाँ मेरे से अगर आप पढ़ेंगे तो स्टैटिस्टिक्स में मैं आपको फ्रीक्वेंसी पॉलीगन से पहले हम आपको ये बताने वाले हैं कि भैया वो जो आप टेलीमार्क्स का यूज करते थे एट्थ क्लास तक, नाइन्थ क्लास में, उस पे based include inclusive method, exclusive method, तो हम उसको अपना पार्ट जरूर बनाएंगे क्योंकि वो टेंथ क्लास में अगेन यूज होगा चैप्टर स्टैटिस्टिक्स के अंदर। तो टेंथ क्लास में ये चैप्टर स्टैटिस्टिक्स फिर आएगा। इन्होंने बहुत ज्यादा अपने syllabus को यहाँ स्टैटिस्टिक्स में और छोटा कर दिया, लेकिन हम और डेप्थ में जाके उसको पढ़ेंगे। तो ये था syllabus Overview जो कि नाइन्थ क्लास स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया एनसीईआरटी बुक में कितना पढ़ना है।
क्लासेस हमारी स्टार्ट हो रही हैं, डेली आपको वीडियो मिलने चालू हो जाएगी, ठीक है। पूरा टाइम टेबल अपने दीवार पे नोट करके लिख लीजिए कि Abhishek sir, Vibhuti ma'am, Abhishek Agarwal sir, आपके एके सर, ठीक है, नेहा मैम, रूपाली मैम, इन सब की वीडियोस, इन सब की क्लासेस किस किस दिन आपको मिलने वाली हैं, क्या टाइम टेबल फॉलो होने वाला है, ये कम्युनिटी पोस्ट पे ऑलरेडी आप लोगों के लिए डाल दिया गया है। क्लियर है? वीडियो को थम्स अप जरूर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। ये था बहुत कम समय में आपको syllabus Overview बताना 2024 बच्चों आपके लिए। तो 2024-25 का ये जो बैच है, 24-25 का ये जो बैच है, इनके लिए सीबीएसई ने ऑलरेडी syllabus Overview दे दिया है। हमने अपने इस चैनल पे definitesuccesspathshala के प्लेटफॉर्म पे आपको कंप्लीट बता दिया कि कितना पढ़ना है और कितना कहां टिके रहना है, कौन सा सब्जेक्ट, कौन सा पार्ट, कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आपके लिए है। सबसे ज्यादा आपने देखा 27 मार्क का जो चैप्टर है वो ज्योमेट्री पार्ट से, ठीक है, तो हमें उसको बहुत स्ट्रॉन्ग करना है। देन हम जाएंगे अलजेब्रा पार्ट पे। डन। चलिए तो मिलते हैं आपको मेन लेक्चर्स में। अपना ध्यान रखो, बाय एंड टेक केयर।